इस वीडियो में हम लोग सॉल्व करेंगे EXERCISE-10D of R.S.Aggarwal question number 16 से। इससे पहले हम लोगों ने दो वीडियो डाला है, क्वेश्चन नंबर 1 से 5 तक और उसका 6 से आपका 15 तक। यदि आपने नहीं देखा है तो वो पहले देखें, जिससे आपको नेक्स्ट आपका क्वेश्चन समझ में आएगा इसके 16, क्योंकि आपको जो फार्मूला हमने बताया है वो ऑलरेडी आपका सब में आपका यूज होने वाला है। ठीक है, तो वो आप पहले दोनों वीडियो जाकर देखें, तभी आगे का कुछ आपको समझ में धीरे धीरे आएगा। ठीक है, तो चलिए क्वेश्चन नंबर आप हम लोग 16 लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 16 है आपका y equal to cos inverse root under of one minus x square. ठीक है, कल हम लोग देखे थे जहां पर भी आपका root under of a square minus x square हो या इसी एक जगह पे यदि 1 है तो क्या होगा, 1 माइनस एक्स स्क्वायर। ठीक है, तो वहां पे हम लोग क्या पुट करते हैं, x equal to sine theta. ठीक है, यहाँ पे पुट करेंगे x equal to a sine theta. ठीक है, ये एक जगह पे 1 है तो यहाँ पे x equal to sine theta, या आप x इक्वल टू यहाँ पे ए कॉस थीटा भी पुट कर सकते हैं यहाँ पर, और x equal to cos theta भी पुट कर सकते हैं। दोनों से आप बनाएंगे आपका आंसर सेम आएगा। ठीक है, चलिए तो हम लोग यहाँ डालेंगे x equal to put x equal to sine theta डाल कर देखिए यहाँ, तो y आपका क्या हो जाएगा, y equal to cos inverse of root under 1 minus x का साइन थीटा मीन्स आपका साइन स्क्वायर थीटा हो जाएगा, स्क्वायर है। ठीक है, y equal to cos inverse of root under of 1 minus sine square theta क्या होगा, क्लास टेंथ में आपने पढ़ा होगा cos square theta plus sine square theta equal to 1, तो 1 माइनस साइन स्क्वायर थीटा यहाँ से कॉस स्क्वायर थीटा आ जाएगा। इतना बात समझ में आ गया। y इक्वल टू क्या हो जाएगा, कॉस इनवर्स, और रूट के बाहर यदि कॉस स्क्वायर कर लेंगे तो क्या आ जाएगा, कॉस थीटा आ जाएगा, सिंपल सा। चलिए अब आपको ऑलरेडी हम लोग बता चुके हैं cos inverse of cos theta क्या होगा, यहाँ पे जो टर्म रहेगा वही होगा, means cos inverse of cos theta आपका थीटा होगा। ठीक है, तो हम लोग का यहाँ आ जाएगा y equal to cos inverse of cos theta, theta के बाद थीटा है means y equal to theta आ गया। ठीक है, चलिए अब यहाँ देखेंगे क्वेश्चन में देखिए थीटा तो है नहीं, Y मेरा थीटा के फॉर्म में आ गया, तो इसको हम लोग क्या है, y आप यहाँ पे x के फॉर्म में है, मीन्स आपको थीटा को चेंज करना पड़ेगा। हम लोग यहाँ पुट क्या किए थे, x equal to sine theta, तो यहाँ से थीटा क्या आ जाएगा, साइन इनवर्स ऑफ x आ जाएगा। तो y इक्वल टू क्या हो जाएगा, theta, theta equal to sine inverse of x। आपको फाइंड क्या करना था, dy by d x, means आपको गिवन फंक्शन को क्या करना था, डिफरेंशिएट करना था। तो आप क्या करेंगे, dy by d x, simplify करने के बाद y आ गया साइन इनवर्स एक्स, तो d by d x of sine inverse x. Sine inverse x का डिफरेंशिएशन क्या होता है, one divided by root under of one minus x square. ये था आपका क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन। अब हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर सेवनटीन। यहाँ पर भी देखिए, ये टर्म देखिए, या इससे आपको समझ में आ जाएगा। Root under of one minus x square है, यहाँ देखिए root under of one minus x क्या पुट करेंगे, या तो x equal to sine theta या x equal to cos theta, कुछ भी पुट कर सकते हैं। इसीलिए ये सब ऑलरेडी हम लोग डिस्कस कर चुके हैं कहाँ पे क्या पुट करना है, ठीक है। तो यहाँ पर देखेंगे क्या आपको पुट करना पड़ेगा, put x equal to sine theta, ठीक है, साइन थीटा पुट कीजिए तो y क्या आ जाएगा, sine inverse of bracket two x का हम लोग sine theta, sine theta into root under of one minus x का साइन थीटा, मीन्स आपका साइन स्क्वायर थीटा हो गया। इतना बात समझ में आगे बढ़ेंगे, थोड़ा सा और सिंप्लीफाई करेंगे तो y equal to sine inverse of two sine theta root under of one minus sine square theta क्या होगा, कॉस स्क्वायर थीटा। चलिए तो y equal to sine inverse of two sine theta root under of cos square theta, root से बाहर आ जाएगा मीन्स कॉस थीटा। पहले ही क्वेश्चन में हम लोग डिस्कस किए थे इस एक्सरसाइज के, तो पहला वीडियो डालाया था उसमें आपका साइन टू थीटा का फॉर्मूला बताए थे। क्या होता है, two sine theta cos theta. देखिए ये दिख रहा है two sine theta cos theta, इसके जब डायरेक्ट आप क्या पुट कर सकते हैं, y equal to sine inverse of, इसको आप साइन टू थीटा लिख सकते हैं, ठीक है, ये आपको फार्मूला है sine two theta equal to two sine theta cos theta, यहाँ पे पुट कर दिए। अब आपको पता होगा sine inverse of sine theta क्या होता है, थीटा होता है। यहाँ पर देखिए y equal to sine inverse of sine theta, theta का बाद देखिए पूरा टर्म है आपका टू थीटा, तो y equal to two theta आ जाएगा, इसका आप इस्तेमाल किए हैं, ठीक है। अब आपका फंक्शन आपका x में है, वो यहाँ पे फंक्शन जो आया थीटा में, थीटा को हम लोग क्या चेंज कर लेंगे, x में चेंज कर लेंगे। हम लोग पुट किए थे x equal to sine theta, तो थीटा यहाँ से क्या हो जाएगा, इस साइन को इधर भेजेंगे तो साइन इनवर्स ऑफ x आ जाएगा। इस चीज़ को यहाँ पुट करेंगे तो y equal to two sine inverse x आ जाएगा। Y तो निकल गया। अब हम लोग क्या करेंगे, d y by d x find करना है आपको, लास्टली तो d y by d x he find करना है, तो टू बाहर आ जाएगा, d by d x of sine inverse x, तो क्या हो जाएगा two into sine inverse x का differentiation one divided by root under of one minus x square. मेरा क्या आ गया two divided by root under of one minus x square, यही आपका आंसर हो गया। ये था आपका क्वेश्चन नंबर सेवनटीन। अब हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर एटीन। देखिए ये डायरेक्ट आपका फार्मूला पे है, साइन थ्री एक्स क्या होता है, three sine x minus four sine cube x. ये देखिए थ्री, यदि एक्स के हम लोग साइन, इसका कोई अब सब्स्टिट्यूशन नहीं है, ये डायरेक्ट फार्मूला पे आप डायरेक्ट फार्मूला का आपको जो उसमें पुट करना है वो करेंगे। जैसे साइन थ्री एक्स क्या होता है, three sine x minus four sine cube x. देखिए three x minus four x cube है। यदि हम लोग एक्स के जगह पे, यदि यहाँ, यह तो आपका फार्मूला था, ठीक है, ये फार्मूला यहाँ पे यूज होगा। यदि हम लोग पुट एक्स के जगह पे साइन थीटा पुट कर दिए तो क्या आ जाएगा वाई, वाई इक्वल टू, इसके लिए आपको फार्मूला याद होगा तभी आप समझ पाएंगे कि हाँ इसमें क्या पुट करना है, ठीक है। Sine three x, cos three x, cos two x, sine two x, tan two x, ये सब फार्मूला आपके ज़बान पे होगा, ये एक आसानी से सॉल्व हो जाएगा, नहीं तो आप यहाँ पे समझ नहीं पाइए कहाँ क्या पुट करना है, ठीक है। चलिए तो एक्स के यहाँ पे साइन थीटा पुट करेंगे तो three sine theta minus four sine cube theta. अब इसको आप क्या लिख सकते हैं, sine three x equal to three sine x minus four sine cube x, क्या हो जाएगा ये डायरेक्ट यहाँ थीटा है तो साइन थ्री थीटा का वैल्यू हो जाएगा, तो आपका y equal to sine inverse of sine three theta, ये आपका डायरेक्ट फार्मूला ये डायरेक्ट पुट कर दिए, ठीक है। तो y इक्वल टू यहाँ देखिए ये वाला term sine inverse of sine theta, sine inverse of sine theta क्या होगा, थीटा हो जाएगा। तो आप देखेंगे y equal to sine inverse sine theta, theta का हो गया थ्री थीटा, तो थ्री थीटा हो गया। आगे बढ़ेंगे, अब आपका फंक्शन आपका x में है, यहाँ आपका थीटा में आ गया, तो यहाँ से चेंज कर लेंगे, जहाँ से पुट किए थे, put x equal to sine theta put किए हैं, तो थीटा यहाँ से क्या आ जाएगा, जहाँ से पुट किए उसी से हम लोग को चेंज करना है, theta equal to sine inverse x, तो थ्री थीटा के बाद हम लोग डालेंगे साइन इनवर्स एक्स। अब देखिए सिंपल सा हो गया। अब, अब d y by d x कर लेंगे, d y by d x क्या आ जाएगा, three d by d x of sine inverse x, तो थ्री साइन इनवर्स एक्स का differentiation one divided by root under of one minus x square, तो यहाँ से d y by d x आ गया three divided by root under of one minus x square, ठीक है, यही आपका आंसर हो जाएगा। इसको हम लोग घेर देंगे। चलिए ये था क्वेश्चन नंबर 18। अब हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन 19 की तरफ बढ़ेंगे। क्वेश्चन नंबर 19 लेंगे। ये आपको बनना चाहिए क्वेश्चन, यदि आपने पहले का वीडियो देखा तो ये आसानी से बना लेंगे, जहाँ पे हमने आपको cos 2x का फॉर्मूला बताया था। cos 2x का फॉर्मूला बताया cos स्क्वायर x माइनस में साइन स्क्वायर x। यदि इसको आप पूरा चेंज करना चाहते हैं cos ये साइन में, तो क्या हो जाएगा, cos स्क्वायर x को वन माइनस साइन स्क्वायर लिखेंगे तो one minus two sine square x. अब देखिए one minus two sine x square है, यदि हम लोग एक्स के बाद साइन एक्स डाल देंगे तो ये आपका इस फॉर्म में आ जाएगा। चलिए तो डायरेक्ट ये तो फार्मूला याद रखे रहेंगे आप तो आसानी से कर पाएंगे। यदि यहाँ पे देखिए एक और फार्मूला क्या होगा, two cos square x minus one, cos two x का एक और formula one minus tan square x divided by one plus tan square x, ठीक है, इतना फार्मूला होता है। ये है क्वेश्चन नंबर 19, ये आपका इतना फार्मूला होगा। जहां पे आपका ये देखिए इस क्वेश्चन में हमको ये जरूरत है, देखिए कैसे जब पता चला one minus two x square है तो ये आपका जरूरत पड़ गया। डायरेक्ट हम लोग क्या पुट करेंगे यहाँ Put x equal to sine theta, तो क्या आपका y आ जाएगा? Y इक्वल, बहुत ही आसान क्वेश्चन है, sine inverse of one minus two x का पे साइन थीटा, तो साइन स्क्वायर थीटा हो जाएगा। अब यहाँ से देख लेंगे cos two x equal to क्या होता है, one minus two sine square theta है तो थीटा हो जाएगा, तो y equal to sine inverse तो लिखेंगे, ये किसका फार्मूला हो जाएगा, कॉस टू एक्स, कॉस यहाँ थीटा है तो कॉस टू थीटा का फार्मूला हो जाएगा। इतना बात समझ में आ गया। चलिए अब देखिए यहाँ साइन इनवर्स है, यहाँ यदि साइन रहता तो आसानी से बात बन जाता, क्योंकि sine inverse of sine theta क्या होता है, थीटा होता है, लेकिन यहाँ कॉस है, इसको चेंज कर लेंगे। कौन सा फार्मूला आपका कंप्लीमेंट्री एंगल वाला क्लास टेंथ में जो पहले पढ़ते थे वो फार्मूला क्या होता है, cos theta equal to sine ninety minus theta होता है। तो यहाँ पुट करेंगे y equal to sine inverse, cos को चेंज करेंगे तो क्या हो जाएगा, साइन नाइन्टी माइनस थीटा हुआ टू थीटा। चलिए अब आपका डायरेक्ट फार्मूला लग रहा है sine inverse of sine theta क्या हो जाएगा, थीटा हो जाएगा। तो y इक्वल टू थीटा का क्या टर्म है, ये पूरा टर्म है, मीन्स 90 डिग्री माइनस टू थीटा। अब देखिए जो पुट किए थे वहाँ से थीटा का वैल्यू निकाल लीजिए, x equal to sine theta put किए हैं तो theta equal to sine inverse x आ जाएगा। यहाँ पुट कीजिए तो y equal to 90 degree minus two theta हुआ साइन इनवर्स एक्स हो जाएगा। इस यह कितना सिंप्लीफिकेशन हो गया इसका आसानी से एकदम। अब हम लोग क्या करेंगे, इसका d y by d x find कर दीजिए, डिफ्रेंशिएशन कर देते हैं d y by d x, ninety degree है, कांस्टेंट है, इसका क्या हो जाएगा डिफरेंस जीरो हो जाएगा, माइनस टू बाहर रखेंगे, साइन इनवर्स एक्स का डिफरेंस है one divided by root under of one minus x square, तो यहाँ से आ गया minus two divided by root under of one minus x square. ये था आपका क्वेश्चन नंबर 19। ये फार्मूला याद रहता तो आपका ये आसानी से बन जाता। क्वेश्चन नंबर 20 है y equal to sec inverse of one divided by root under of one minus x square. ठीक है, ऑलरेडी हम लोग डिस्कस कर चुके हैं root under of one minus x square हो तो आप पुट कर सकते हैं x equal to sine theta और आप x equal to cos theta put कर सकते हैं। कुछ भी पुट कीजिएगा आपका आंसर सेम आएगा। तो पुट करेंगे x equal to sine theta, तो y equal to sec inverse of one divided by root under of one minus x का साइन थीटा, मीन्स आपका one minus sine square theta हो गया। तो y equal to sec inverse of one divided by root under of one minus sine square theta, root under of one minus sine square theta क्या हुआ, कॉस स्क्वायर थीटा। अब आपका इसको और सिंप्लीफाई कर लीजिए, y equal to sec inverse of one divided by root से बाहर निकालेंगे कॉस स्क्वायर को तो आपका कॉस थीटा हो जाएगा। अब वन बाई कॉस आपका क्या होता है, बचपन में पढ़े हैं क्लास टेंथ में, सेक इनवर्स ऑफ या वन बाई कॉस क्या होगा, सेक थीटा, ये बचपन में पढ़ चुके हैं आप। अब यहाँ से इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक आ गया, sec inverse of sec theta क्या होगा, डायरेक्ट आपका थीटा होगा, डायरेक्ट आपका थीटा हो जाएगा। तो y equal to sec inverse of sec theta का वो क्या है, थीटा है, सीधा थीटा हो गया। अब आपका फंक्शन है आपका x में, आपका आया y theta में, तो ठीक यहाँ जो पुट किए थे x equal to sine theta, तो ये क्या हो जाएगा, यहाँ थीटा का value sine inverse of x आ जाएगा। तो y equal to theta, theta का वैल्यू यहाँ से आ गया साइन इनवर्स x। अब इसको क्या कर दीजिए, डिफ्रेंसिएशन कर दीजिए। तो dy by D x क्या आ गया, साइन इनवर्स एक्स का डिफरेंस है one divided by root under of one minus x square, ठीक है, यही आपका आंसर हो गया। इसको हम लोग इसको घेर देंगे, ठीक है। ये था आपका क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, देख लीजिए एक बार। अब हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन लेंगे, ठीक है। यहाँ पर भी आपको दिख रहा है रूट नीचे क्या है यहाँ पर, ये ध्यान दीजिएगा, root under of one minus x square, ठीक है। तो आपका यहाँ पे क्या पुट कर सकते हैं, आप पुट कर सकते हैं x equal to sine theta या x equal to cos theta भी पुट कर सकते हैं। कुछ भी पुट कीजिएगा आपका आंसर सही आएगा, ठीक है। चलिए तो हम लोग यहाँ पुट करते हैं, जनरली हम लोग x equal to sine theta put करते हैं। Put x equal to sine theta तो y इक्वल टू क्या हो जाएगा, टेन इनवर्स ऑफ एक्स की जगह पर sine theta divided by root under of one minus, ये क्या हो जाएगा बताइए, एक्स का साइन स्क्वायर थीटा हो जाएगा ये, तो y इक्वल टू यहाँ से आ गया tan inverse of sine theta divided by root under of one minus sine square theta means cos square theta. तो आपका क्या आ जाएगा tan इनवर्स ऑफ ये आपका sine theta divided by root से बाहर निकालेंगे इसको तो आपका सिंपल सा कॉस थीटा आ जाएगा। फिर से आपका और सिंप्लीफाई कीजिए तो y equal to tan inverse of sine by cos क्या होता है, tan हो जाएगा, मीन्स आपका tan थीटा आ गया। ठीक है, अब आपका tan inverse of tan theta क्या होता है, tan inverse of tan theta simple सा आपका थीटा आ जाएगा, तो y इक्वल टू यहाँ से थीटा आ गया। अब देखिए थीटा को क्या वैल्यू यहाँ से आएगा, theta equal to sine inverse of x आ जाएगा। इसको पुट करेंगे तो y इक्वल टू क्या आ गया, sine inverse x, y equal to theta, theta का वैल्यू यहाँ से थीटा इक्वल टू क्या हो जाएगा, साइन इनवर्स एक्स। तो यहाँ से dy by D x जो आ जाएगा term, d by d x of sine inverse x, sine inverse x का differentiation one divided by root under of one minus x square हो जाएगा। ठीक है, ये है आपका क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन। ठीक है, इसको हम लोग घेर देंगे, यही आपका आंसर हो जाएगा। ये था आपका क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन। अब हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू लेंगे। देखिए यहाँ, देखिए ये टर्म देखिए पहले, root under of one minus x square है, root under of one minus x square है, तो यहाँ पे आप डायरेक्ट पुट कीजिए x equal to sine theta. चलिए पुट करते हैं तो y क्या आ जाएगा, y equal to tan inverse of x के बस sine theta divided by one plus root under of one minus x के बाद साइन थीटा, यह आपका साइन स्क्वायर थीटा हो जाएगा। ठीक है, और आगे बढ़ेंगे तो y equal to tan inverse of sine theta divided by one plus root under of one minus sine square theta क्या होगा, कॉस स्क्वायर थीटा। ठीक है, चलिए तो y equal to tan inverse of Sine theta divided by one plus root से बाहर आएगा, सीधे कॉस थीटा आ जाएगा। इस तरह का क्वेश्चन आप ऑलरेडी इसी आपका एक्सरसाइज सॉल्व कर चुके हैं, ठीक है। कौन सा फॉर्मूला अब लगेगा यहाँ पर देखेंगे, साइन थीटा इक्वल टू आप क्या लिख सकते हैं, साइन थीटा का formula two sine theta by two into cos angle आपका आधा, वन प्लस कॉस है, वन प्लस कॉस जहां भी रहे टू कॉस स्क्वायर लिखेंगे, एंगल का आधा मीन्स आपका थीटा बाई टू। ये ऑलरेडी हम लोग बहुत बार देख चुके हैं। चलिए तो y इक्वल टू यहाँ से क्या आएगा, tan inverse of sine theta के बजाय डालेंगे two sine theta by two into cos theta by two, one plus cos क्या हो जाएगा, two cos square theta by two हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, अब देखिए कुछ कैंसिल हो रहा है, टू से टू उड़ा देंगे, एक कॉस से एक कॉस उड़ा दिए, बचा क्या यहाँ पे y equal to tan inverse of sine by cos means आपका टेन एंगल जो है थीटा बाई टू उसको रहने देंगे। अब आप यहाँ ध्यान देंगे tan inverse of tan theta क्या होता है, थीटा होता है, यहाँ थीटा के बाद क्या है थीटा बाई टू, तो y इक्वल टू क्या आ जाएगा, थीटा बाई टू आ जाएगा। सिंपल सा फॉर्म हो गया। अब हम लोग थीटा क्या है, यहाँ x इक्वल टू क्या डाले थे, साइन थीटा, तो थीटा यहाँ से क्या आ जाएगा, साइन इनवर्स एक्स आ जाएगा। तो डायरेक्ट हम लोग यहाँ पर डालेंगे तो y equal to theta by two means one by two into theta, theta के बाद क्या है यहाँ से हम लोग फाइंड किए, यहाँ देखिए साइन इनवर्स एक्स, तो यहाँ पुट कर देते हैं। अब ये आपका फंक्शन आ गया, सिंप्लीफाइड फॉर्म आ गया फंक्शन का। अब इसको क्या कीजिए, इसका डिफरेंशिएशन फाइंड कर लीजिए। इसका डिफरेंशिएशन बस फार्मूला लगाइए, d y by d x one by two बाहर लेंगे, साइन इनवर्स एक्स का differentiation one divided by root under of one minus x square, तो one divided by two into root under of one minus x square. अब क्या हो जाएगा ये देखिएगा, ये आपका आंसर हो गया। इसको हम लोग यहाँ पे बॉक्स से घेर देंगे, ठीक है। चलिए तो यहाँ पे आपको क्या करना था, ये फॉर्मूला आपको ध्यान में रखना था, sine theta equal to two sine theta by two into cos theta by two, one plus cos theta equal to cos square theta by two, ये चीज़ आपको ध्यान में रखना था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 23 लेते हैं, ठीक है।
देखिए फिर से यहाँ पे root under of one minus x square दिख रहा है, तो root under of one minus x square दिख रहा है, तो आप क्या कीजिए, चुपचाप आप x equal to sine theta put कर लीजिए, या आप x equal to cos theta put कर सकते हैं, दोनों में से कोई सा भी पुट कर सकते हैं। ठीक है, चलिए तो आपका क्या, हम लोग यहाँ पर generally x equal to sine theta put करके देखते हैं। Put x equal to sine theta तो क्या आ जाएगा ये देख लेते हैं। Y equal to cot inverse of root under of one, पूरे में रूट नहीं है, ये देखिए यहाँ लिखने में गलती हो रहा था, root under of one minus x का क्या होगा साइन स्क्वायर थीटा, बस इतना ही पे रूट है, बटा में एक्स का नीचे आपका साइन थीटा। अब देखेंगे y equal to cot inverse of root under of one minus sine square theta क्या हो जाएगा, root under of one minus sine square theta क्या cos square theta divided by आपका साइन थीटा हो जाएगा। तो y इक्वल टू क्या आ गया यहाँ से, y equal to cot inverse of root से बाहर जाएगा कॉस थीटा, नीचे आपका साइन थीटा। तो यहाँ से y equal to cot inverse of cos by sine cot, cot cos by sine cot theta होता है। ठीक है, टेंथ में आपने पढ़ा होगा। अब देखिए cot inverse of cot theta क्या होगा, सीधा सीधे आपका थीटा होगा, थीटा के बाद थीटा दिए हुआ है तो y इक्वल टू थीटा हो जाएगा। ठीक है, अब हम लोग यहाँ से जो पुट किए थे वहाँ से थीटा का वैल्यू x में ले आते हैं, तो y theta equal to sine inverse of x आ जाएगा। तो y इक्वल टू क्या आ गया, theta equal to sine inverse of x. अब dy by D x क्या आ जाएगा, dy by D x आपका आ जाएगा साइन इनवर्स एक्स का difference one divided by root under of one minus x square. यही आपका, ये तो बस आपको बस सिंप्लीफाई करना है, उसका डिफरेंशिएशन बहुत ही आसान है। चलिए तो इसको हम लोग बॉक्स में बंद कर देते हैं, यही आपका आंसर हो गया। ये था क्वेश्चन नंबर आपका 23। क्वेश्चन नंबर 24 पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 24 है आपका y equal to sec inverse of one divided by one minus two x square. इस तरह का क्वेश्चन हम लोग ऑलरेडी देख चुके हैं, जहां पे आपका ये टर्म दिखे one minus two x square. कौन सा क्वेश्चन है ये भी देख लीजिए आप। ऊपर चलते हैं, किसमें है आपका 19 में होगा लग रहा है। हाँ देखिए 19, देखिए यहाँ पे देखिए one minus two x square है, ठीक है, हम लोग कॉस टू थीटा से लाए हैं। चलिए ये उन्नीस देख लिए आप, सेम आपका इसी प्रोसेस आप बनाएंगे आपका बन जाएगा। चलिए तो उस पर दिखा देते हैं आपका क्वेश्चन नंबर कौन सा था, ट्वेंटी फोर। देखिए one minus two x square यहाँ भी वहाँ भी था। चलिए तो आपका क्या हो जाएगा, यहाँ पे थोड़ा सा ध्यान देंगे, कॉस टू थीटा फिर से बता देते हैं, cos square theta minus sine square theta होता है। यदि आप इसको साइन स्क्वायर में पूरे टर्म को रख लेंगे तो ये one minus sine square theta लिख सकते हैं, ये माइनस है तो one minus two sine square theta आ जाएगा। इसी चीज़ का हमको ज़रूरत है। देखिए one minus two x square, यदि आप पूरा को कॉस में चेंज कर सकते हैं तो two cos square theta minus one, यदि टेन में चाहते हैं तो one minus tan square theta divided by one plus tan square theta हो जाता है। ये बात समझ में आ गया। तो हमको ज़रूरत क्या है वो देखना है, हमको तो ये चीज़ यहाँ पे अभी ज़रूरत पड़ रहा है। तो हम लोग क्या पुट करेंगे, put one minus two x square है, मीन्स आपका साइन वाला पुट होगा, put x equal to sine theta. तो क्या हो जाएगा y, y equal to sec inverse of one divided by one minus two x का क्या साइन थीटा, तो ये आपका एक्स स्क्वायर तो साइन स्क्वायर थीटा हो जाएगा। तो y equal to sec inverse of one divided by one minus two sine square theta, देखिए cos two theta, cos two theta. अब वन बाई कॉस क्या होता है, क्लास आपने टेंथ में पढ़ा होगा, y equal to sec inverse of one by cos क्या होगा, सेक, सेक एंगल जो है उसको रहने देंगे। अब देखिए यहाँ sec inverse of sec theta क्या होगा, सीधा सीधी आपका थीटा हो जाएगा। तो y इक्वल टू थीटा के बाद क्या है टू थीटा, तो ये टू थीटा हो जाएगा, ठीक है, तो टू। अब थीटा का वैल्यू देखिए यहाँ से निकालेंगे तो थीटा का x equal to sine theta है तो theta equal to sine inverse of x आ जाएगा, तो मीन्स आपका टू साइन इनवर्स एक्स आ गया। अब इसको हम लोग क्या करेंगे, डिफ्रेंशिएट कर लेंगे। तो d y by d x equal to d by d x of क्या टू बाहर रख लेंगे, ये आपका साइन इनवर्स एक्स आ जाएगा। टू बाहर है, साइन इनवर्स एक्स का differentiation one divided by root under of one minus x square, यही आपका d y by d x आ जाएगा। Two divided by root under of one minus x square, ठीक है। ये था आपका क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर। अब हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव लेंगे।
ये देखिए पहले था, इससे पहले वाला क्वेश्चन में root under of one minus x square था, तो हम लोग x equal to sine theta और कॉस थीटा पुट कर सकते थे, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए, अब यहाँ पे root under of one plus x square आ गया। यहाँ पे हम लोग पुट करेंगे x equal to tan theta, क्या पुट करेंगे, x equal tan theta put कीजिए या x equal to cot theta put कर सकते हैं, ठीक है। X equal to tan theta put कीजिए या आपका x equal to cot theta put कीजिए। तो हम लोग क्या पुट करेंगे यहाँ, put x equal to tan theta. चलिए तो आपका क्या हो जाएगा, y equal to sine inverse of one divided by root under of one plus x का tan थीटा, तो टेन स्क्वायर थीटा हो जाएगा। तो y equal to sine inverse of one divided by root under of one plus tan square theta क्या होता है, one plus tan square theta आपने ट्रिग्नोमेट्री आइडेंटिटी क्लास टेंथ में ही पढ़ा होगा, क्या होता है, सेक स्क्वायर थीटा। तो यह आपका सेक स्क्वायर थीटा हो जाएगा। तो आपका y equal to sine inverse of one divided by root से बाहर जाएगा तो ये आपका सिंपल सा सेक बन जाएगा। अब वन बाई सेक क्या होता है, कॉस थीटा। तो y equal to sine inverse of one by sec क्या होगा, कॉस थीटा। इतना आपका बात हो गया क्लियर। अब यहाँ देखिए, यहाँ साइन इनवर्स है, यहाँ कॉस है। यदि साइन रहता तो आसानी से sine inverse of sine theta theta हो जाता, लेकिन यहाँ कॉस है तो कॉस को हम लोग को चेंज करना पड़ेगा साइन में, तो क्या हो जाएगा, कॉम्प्लीमेंट्री एंगल लगाइए, साइन कॉस को साइन नाइन्टी माइनस थीटा लिख सकते हैं, लिखिए तो y equal to sine inverse of cos को क्या लिख सकते हैं, sine ninety degree minus theta, ठीक है। अब डायरेक्ट फार्मूला लगाएंगे, sine inverse of sine theta क्या होता है, थीटा होता है, तो डायरेक्ट यूज कीजिए, तो y equal to sine inverse of sine theta, theta के बाद पूरा टर्म है, means y equal to ninety degree minus में आपका थीटा आ जाएगा। इतना बात समझ में आया। चलिए अब आपका थीटा का ये हम लोग पुट किए तो एक्स इक्वल टेन थीटा, तो थीटा यहाँ से टेन इनवर्स ऑफ एक्स आ जाएगा, इसको हम लोग यहाँ पुट कर देंगे, तो अब y equal to ninety degree minus theta के बाद आपका टेन इनवर्स ऑफ एक्स आ जाएगा। इतना बात समझ में आया। ये था आपका क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव। बस ये y निकल चुका है, आप इसको डिफ्रेंशिएट कीजिए, तो d y by d x क्या आ गया, नाइन्टी है, कांस्टेंट है differentiation zero, minus d by d x of tan inverse x हो जाएगा।
तो माइनस टेन इनवर्स एक्स का differentiation one divided by one plus x square आ जाएगा। ये था आपका क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव, ठीक है।